नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर Neelam's लिटिल cookbook में। आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। एक केजी गाजर ली है मैंने, जिसे मैंने धो करके कद्दूकश कर लिया है। सभी गाजर को मैं कुकर में एक सीटी लगाने के लिए रख दूँगी। इसमें मैंने आठ से दस इलायचियों को क्रश करके रखा हुआ है, वो भी डाल दूँगी और एक कप दूध डाल दूँगी और उबालने के लिए चढ़ा देती हूँ। इलायची और दूध को इस समय डालने से एक तो इलायची का स्वाद पूरी गाजर में आएगा और गाजर भी दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब करके नरम हो जाएगी और बाद में हमें समय भी ज़्यादा नहीं लगेगा पकाने में और कलर और शाइनिंग गाजर की बरकरार रहेगी। गाजर में एक सीटी लग चुकी है। देखिए गाजर ने दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है, थोड़ा बहुत बाकी है तो वो पकाते समय ठीक हो जाएगा। एक फ्राई पैन गैस पर रख दिया है, गैस ऑन कर दी है, उसमें दो बड़े चम्मच घी डाल दिया है, उसमें उबली हुई गाजर भी डाल देंगे और तेज गैस करके इसे हम पकाएँगे। सर्दियों में बिना किसी झंझट के कम समय में और कम इंग्रेडिएंट में तैयार हलवा बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। मेरी रेसिपी से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। गाजर को चलाते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। जो भी गाजर का पानी था वो सूख गया है। अब एक कटोरी मलाई को इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से हम गाजर को मिलाएँगे। थोड़ी देर इसे हम ऐसे ही पकाएँगे जब तक ये गाजर थोड़ी ड्राई नहीं हो जाती है। ड्राई जैसे ही होती है हम इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट आप थोड़ा सा घी में रोस्ट करके ही डालें ताकि इसका क्रंचीपन बना रहे। मैंने इसमें सिर्फ एक कटोरी कद्दूकश किया हुआ नारियल ही डाला है। आप जो भी चाहें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। अब इसे थोड़ी देर और पकाएँगे, मतलब ज़्यादा देर नहीं पकानी, हर स्टेज के बाद पाँच मिनट तो पकाना ही पड़ेगा आपको। थोड़ी देर इसे और पकाएँगे। गैस को हाई फ्लेम पर ही रखेंगे। अब हम चीनी मिलाएँगे। एक किलो गाजर में हमने दो कटोरी चीनी मिलाई है, यानी माप से कहेंगे तो 200 ग्राम चीनी डालेंगे और बराबर इसे हमें चलाते रहना है। ये गैस हाई फ्लेम पर है इसलिए पानी ज़्यादा नहीं छोड़ेगी चीनी। चीनी डालते ही हलवे का कलर कितना चेंज हो गया है, बिल्कुल जैसे शुरुआत में गाजर देखी थी सेम वैसे ही हो गया है। मलाई से भी घी रिलीज़ हुआ है। बहुत ही बढ़िया टेक्सचर का बना है हलवा।
अब हमारा गाजर का हलवा सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। गाजर का हलवा घर पर बनाने के लिए आप भी इसी तरह से ट्राई करें और अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, share करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें। bell icon दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँचे। हमारी वीडियो शुरू से आखिरी तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।